जय मातादी दोस्तों मैं रोसिं सुकला एस्टरोजी एंड वास्थु एक्सपार्ट आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूटूब चैनल पर दोस्तों सुबई का समय ब्रह्म मुहरत कहा जाता है इस समय में आप जैसा काम करते हैं जो सोचते हैं या फिर जो देखते हैं उसका प्रभाव पूरे दिन रहता है इसलिए ऐसा कहा जाता है कि सुबई सुबई भगवान का भजन पूजन करना चाहिए जिससे पूरे दिन मन में अच्छे विचार आएं और सुबई के समय हम जो बोलते हैं वो सब्द भगवान तक जरूर पहुंशते हैं तो आद मैं आपको एक ऐसे मंतर के बारे में बता रही हूँ जिसे अगर आप सिर्फ 21 बार सुबई उठकर बासी मूँ बोल देते हैं तो इससे गरीबी मिठती है धन का आगमन तेज होने लगता है और व्यक्ति बहुत जल्दी धनवान बन जाता है तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी गरीबी मिठ जाए आपके पास भी दुनिया भर की ऐसो आराम हो तो बस इसके लिए आप वीडियो को अंत तक देखते रहे और अगर आपने अभी तक चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले और वेल आइकन भी दबा द दोस्तों मंतर बताने से पहले आपको बताना चाहूंगी कि आप सुबह जब सोकर उठें तो एक काम जरूर करें कि इधर उधर ना देखें बलकि दोनों हतेलियों को एक साथ जोड़ कर सबसे पहले अपनी हतेलियों का दर्सन करना चाहिए क्योंकि हमारे हाथ की हतेलियों के अगले भाग में माता लच्मी, मद्ध भाग में माता सरश्रती और मूल भाग में भगवान विश्नु निवास करते हैं हतेलियों का दर्शन करने के बाद आप अपने चेहरे पर हाथ फिराएं और हतेलियों को चूमें अगर आप नित प्रतिदिन हतेलियों को जोड़ कर उनका दर्शन करके और उन्हें चूमते हैं तो इसते माता लच्मी भगवान विश्णु और माता सरश्वती की कृपा प्राप्त होती है और कुंडली में किसी भी प्रकार के ग्रह दोस दूर हो जाते हैं चलिए अब जान लेते हैं कि वो कौन सा मंत्र है जिसे यदि बासी मू 21 वार बोल दें तो इससे कुंडली में धनीयोग बनने लगता है और धन की प्राप्ती होती है तो दोस्तों सुबह उठकर हतेलियों के दर्शन करके आपको ये मंत्र 21 वार बोलना है मंत्र है ओम स्रीम स्रिये नमा ये मंत्र मातालच्मी का बीज मंत्र है अगर आपको धन चाहिए तो इस मंत्र के बाद में धनम देही जोड़ देना है और बोलना है ओम स्रीम स्रिये नमा धनम देही अगर आपको पड़ाई लिखाई में सफलता प्राप्त करनी है तो बोलना है ओम स्रीम स्रीय नमा बिद्या देही अगर आपको रूप स्वांदर की कामना है आप चेहरे में निखार और चमक लाना चाहते हैं तो बोलना है ओम स्रीम स्रीय नमा रूपम देही यनि कि आप जिस भी चीज की इच्छा रखते हैं उसे माता लच्छमी के बीज मंतर के आंगे जोड़ कर 21 बार बोल देना है वैसे अधिकता लोगों को धन की आवश्चक्ता होती है तो अगर आप नित सुबह उठकर विश्टर पर ही इस मंतर को 21 बार बोलते हैं तो इससे धीरे धीरे आपकी समस्त इच्छाएं पूरी होने लगती हैं क्योंकि सुबह के समय मंतरों का प्रभाव अतितीब्र होता है जो कभी खाली नहीं जाता है ये ऐसा अचूक मतर है जिसके बोलने से आप धन दौलत, एश्वर, बिद्या, रूप, शौंदर, मन पसंद जीवन साती सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं आप ये उपाए एक बार अवश्य करें आपकी पूरी जिंदगी बदल जाएगी इसमें किसी भी प्रकार का संदे नहीं हैं उम्मीद है कि आपको ये जानकारी पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अधिक से अधिक लोगों को सेयर कीजिए फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार इश्वर करें आपका दिन सुवो